बोखलाए इम्रान खान का नया पैतरा बोले भारत के परमाडू हत्यार नहीं है सुरचित जम्मुक कस्मीर से अनुचिस 370 को हटाने को लेकर संयुक्त राश्ट्र सुरुच्चा परिशत के मुख्य खाने के पाद पाकिस्तान के प्रधावन मंत्री पहत बोखला गए दोस्त इम्रान ने भारत की चवी खराब करने के लिए एक नया चाल चलिये दोस्तों इम्रान ने कहा कि भारत के परमाडू हत्या सुरचित हातों में नहीं है और इस पर दुनिया के देशों को गंभीरता से ध्यान देना चालिये वाँ भाई वाँ अपने देश में आतंकियों को पनहा देने वाले इम्रान खान का सुरच्छा परिसद में जब कोई दाव नहीं चल पाया तो दुनिया का ध्यान खिचने के लिए इस तरह के दुस्ट परचार का एक और पुलिंदा खोल दिया दोस्तों खुद आतंकिवादियों के समर्थन करने के कई ट्विट कर रहा है परधान मंत्री मोदी के हाथों में भारत के परमाड़ों हत्या सुरच्छित नहीं है इसलिए दुनिया को इसे गंबिता से लेना चाहिए थे इसलिए इम्रान खान ऐसा बोल रहा है दोस्तों आपको क्या ल परमाड़ों हत्यारों के पहले इस्तिमाल ना करने की नीती पर कायम है मतलब no first use हम पे कोई हमला करेगा उसके बाद ही हम उस पे हमला कर सकते है उसके पहले नहीं करेंगा लेकिन यह भविस के घटना करम पर निर्भय करेगा कि यह जो पॉलिसी हमारी आज की है no first use वाली व इस भयान के बाद इमरान खान की भौकलाट एकदम बढ़ गे दोस्तों उसलिए बौकला-बौकला के कई ट्विट कर रहे है और अनापसना बोल रहे है बौकलाट में उन्होंने ट्विट किया कि भारत में हिंदू वाजित तकते हैं जो मौधी सरकार को नियंत्रिद करती ह उनकी निती में बदलाओ के संकेत न केवल छेत्र के लिए बल्के पूरी दुनिया के लिए खत्रा है इमरांग खान लगता है कि कुछ अलगी सोच रहे भाई बता दी कि पाकिस्तान खुद परमाडो हत्यारों के पहले इस्तिमाल ना करने की निती का पालन करने की बात कभी नहीं करता जबकि चीन समय दुनिया की अन्य देश सभी परमाडो हत्यार संपन देश इस तरह की निती का अनुसरण करती है दोस्तो पाकिस्तान के विद्धिस मंत्राले ने सन्युवार को एक बयान जारी कर भारत के रच्छा मंत्री के बयान को दुर्भाग पूर गहर जिम्दाराना ठेराना वा पाकिस्तान कुछ नहीं कर पाएगा थैंकि दोस्तो